Hello everyone, welcome to PES, this is Varun Mahajan. तो आप लोगों से मैं J&k geography जो है वो डिस्कस कर रहा हूँ। हमारा पहला लेक्चर जो है वो अपलोड हो गया ही, अब आपका जो है वो सेकंड लेक्चर रहेगा। तो अगर आप लोगों ने इस पहला लेक्चर नहीं देखा तो ये वीडियो देखने के बाद आप पहला लेक्चर जो है वो भी देख सकते हो, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बट स्टार्ट करने से पहले वही चीज़ यार, आप लोग ना वीडियो देखते हो बट आप लोग ना लाइक नहीं करते। अगर आप चीज़ पसंद करते हो ना तो प्लीज़ उसको लाइक कर दिया करो, इससे हमें एक मोटिवेशन मिलेगा। आगे फिर हम आप लोगों के लिए और अच्छी अच्छी वीडियोज़ जो है और अच्छा अच्छा कंटेंट जो है वो लेकर आएंगे, ठीक है ना। तो इसलिए अगर वीडियो अच्छी लगती है ना तो वीडियो को लाइक कर दिया करो। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिया करो। इससे हमें पता चलता है कि आप लोग हमारी वीडियोज़ को कितना पसंद कर रहे हो, ठीक है। क्या चीज़ है, आप लोग देखते हो वीडियोज़ बट आप लोग लाइक नहीं करते हो ना सब्सक्राइब करते हो। तो इसलिए अगर वीडियो अच्छी लगती है लाइक करो उसे और सब्सक्राइब करो और आगे अपने फ्रेंड्स के साथ जो है वीडियो को शेयर भी करो, क्योंकि एजुकेशन को हमें क्या करना है, स्प्रेड करना, अपने तक नहीं रखना, हमें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जो है एजुकेट करना है, ठीक है। तो यहाँ पे वही चीज़ है कि अब सब्सक्राइब करोगे तो बेल नोटिफिकेशन ऑन भी कर देना कि आगे जो है फर्दर अपडेट्स जो है वो आपको मिलती रहेंगी। अच्छा जी, फिर हम बात करते हैं, बात आती है कि आपको पीडीएफ भी चाहिए होंगी इसकी लेक्चर्स की। अच्छा, पीडीएफ वगैरह आपको मिलेंगी, टेलीग्राम चैनल हमारे चले जाओ, वहाँ पे आपको सारी पीडीएफ वगैरह मिल जाएंगी। जो भी हम लेक्चर पढ़ाएंगे, लेक्चर पढ़ाने से पहले ही वहाँ पे पीडीएफ जो है वो डाल दी जाएंगी। उसके बाद आपका लेक्चर जो है वो अपलोड हो जाएगा यहाँ पे यूट्यूब पे, ठीक है। तो आपको अभी वहाँ पे पीडीएफ मिल जाएगी, वहाँ पे जाके पीडीएफ को आप ले सकते हो टेलीग्राम चैनल में जाके। बाकी इसका लिंक कहाँ पे है जी आपको मिल जाएगा, वो हमारी अबाउट सेक्शन में जाओ, वहाँ पे आपको यूट्यूब चैनल के अबाउट सेक्शन है, वहाँ पे आपको उसके लिंक मिल जाएगा। बाकी वहाँ पे इंस्टाग्राम का भी लिंक है, उसको भी फॉलो कर लो, और फेसबुक का ग्रुप होगा उसको भी फॉलो कर लो, ठीक है। तो इनको भी आप फॉलो कर सकते हो। अच्छा जी, अब हम बात करते हैं लेक्चर टू की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे अब यही चीज़ बोली गई है, हमने क्या पढ़ लिया जी, हमने आउटर प्लेन्स ऑफ जम्मू पढ़ लिया है, उसके ऊपर यहाँ से हम जाएंगे ऊपर, ठीक है। आउटर प्लेन्स ऑफ जम्मू पढ़ लिया हमने, शिवालिक्स पढ़ लिया है हमने, फिर उसके बाद आता ये आता हमारा मिडल हिमालय, ये पढ़ना है अभी हमने। मिडल हिमालय के बाद आएगा आपका कश्मीर आएगा, फिर टॉप पे आपका आएगा यहाँ पे जो आएगा वो आएगा आपका लद्दाख, लद्दाख प्लेट्यू, ठीक है। तो एक एक करके पढ़ते हैं। हमने आउटर प्लेन्स ऑफ जम्मू पढ़ लिया, हमने शिवालिक्स पढ़ लिया, अब हम मिडल हिमालय पढ़ेंगे, ठीक है। तो मिडल हिमालय के बारे में पढ़ लेते हैं हम। तो देखो यहाँ पे मिडल हिमालय की अगर हम बात करें तो अब मिडल हिमालय को जो है वो हम लोकली क्या बोला बुलाते हैं, मिडल हिमालय को हम पहाड़ बोलते हैं जम्मू रीजन में, ठीक है। तो यहाँ पे अगर विड्थ की बात करें, एवरेज हाइट की बात करें, तो मिडल हिमालय की जो विड्थ है वो सिक्सटी किलोमीटर है, और हाइट कितनी आपको पहले भी बताया कि हाइट जब भी मेजर की जाती है from the sea level measure की जाती है। तो हाइट कितनी है इसकी, thirty six hundred to forty six hundred metre है फ्रॉम the sea level. फिर हम बात करते हैं कि यही देखा हमने कि अब रिवर्स के सोर्सेज की बात करते हैं। यही देखा ये आपकी मिडल हिमालय है, यही मिडल हिमालय से ही हमारी कई सारी रिवर्स जो हैं वो यहाँ से ओरिजिनेट करके जो है वो फ्लो करती हुई बहती हुई जाती हैं और फाइनली वो समुद्र में जाके जो है वो गिर जाती हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे कौन कौन सी रिवर्स हैं जो मिडल हिमालय से हमारी ओरिजिनेट करती हैं, तो जी देखो आपकी आती है जी तवी रिवर, ठीक है, तवी रिवर आती है। फिर देखते हैं उजय रिवर आती है, फिर आपकी बसंतर रिवर आती है, पुंछ रिवर आती है। तो ये कुछ आपकी रिवर्स हैं जो कि ओरिजिनेट करती है फ्रॉम the middle Himalayas और फाइनली फिर वो जाकर समुद्र में जाके जो है वो गिर जाती है।
अच्छा, फिर हम बात करते हैं कि ये देखो, फिर हम बात करते हैं कि अब वैष्णो देवी जो हमारी सेक्रेड केव है, ठीक है, तो सेक्रेड केव हम पूजा करते हैं, ठीक है, तो हम बोलेंगे कि वैष्णो देवी जो है हमारी जो केव है ये किसका पार्ट है, तो हम ये बोलेंगे त्रिकुटा हिल्स का पार्ट है। और त्रिकुटा हिल्स किसका पार्ट है, वो मिडल हिमालयाज का पार्ट है। तो आप इन शॉर्ट क्या बोल सकते हैं, इन शॉर्ट यही बोल सकते हो ना कि वैष्णो देवी केव जो है वो मिडल हिमालयाज ही है बेसिकली, है ना, ये बोल सकते हो ना, वही चीज़ लिखी हुई है यहाँ पे। सेक्रेड केव जो हमारी वैष्णो देवी की लाई करती है हमारी त्रिकुटा माउंटेन्स में, और जबकि हमें पता त्रिकुटा माउंटेन जो है वो ऑफ शूट है किसका, मिडल हिमालयाज को। इन शॉर्ट हम ये बोल सकते हैं कि वैष्णो देवी जो केव है वो हमारी मिडल हिमालयाज ही है, उसी का ही एक पार्ट है। अच्छा जी, फिर हम बात करते हैं कि अब जो हमारी रियासी डिस्ट्रिक्ट है वहाँ से हमारी ये मिडल हिमालय जो है वो हमें देखने को मिल रही है। फिर हम उसके बाद बात करते हैं कि मिडल हिमालय जो है दो फेमस वैलीज जो है वो बनाती है। वो दो फेमस वैली कौन सी है वो भी हम देखेंगे, लेकिन देखने से पहले वही अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करो, वीडियो को शेयर करो, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो, ठीक है। तो ये देखो यहाँ पे ये बोला गया दो फेमस वैलीज जो है वो कौन सी बनाई जाती है, एक बनाई जाती है भद्रवाह वैली, एक बनाई जाती है किश्तवाड़ वैली। तो ये दो वैलीज जो हैं जो हमारी मिडल हिमालय जो है वो बनाती है। तो एक एक करके देख लेते हैं इन्हें। पहले हम भद्रवाह वैली के बारे में देख लेते हैं। भद्रवाह वैली की अगर हम बात करें तो भद्रवाह वैली हमने ये देखा फिजियोलॉजिकली और क्लाइमेटोलॉजिकली अगर हम बात करें, ठीक है, तो फिजियोलॉजिकली और क्लाइमेट के हिसाब से हम ये बोलेंगे कि भद्रवाह वैली जो है बिल्कुल ही हमारी सिमिलर है कश्मीर की तरह, बिल्कुल कश्मीर क्लाइमेट जैसे कश्मीर का क्लाइमेट है वैसा ही क्लाइमेट आपको भद्रवाह में देखने को मिलता है। जैसे टोपोग्राफी कश्मीर की है वैसे टोपोग्राफी जो है आपको यहाँ पे देखने को मिलती है भद्रवाह में, फिजियो फिजियो Physiography की वैसे ही देखने को मिलती है आपको भद्रवाह में। तो आप ये बोल सकते हो बिल्कुल ही एक डिट्टो कॉपी जैसे कश्मीर है, कश्मीर की तरह ही भद्रवाह वैली जो है हमें देखने को मिलती है। क्लाइमेट के भी अगर सेंस में बात करें या फिर हम टोपोग्राफी की भी हम बात करते हैं वैसे, ठीक है, तभी हम क्या बोलते हैं भद्रवाह को, तभी हम बोलते हैं छोटा कश्मीर हम नाम से बुलाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे बोले कि भद्रवाह जो है एक मेजर टूरिस्ट डेस्टिनेशन बन जाती है कई सारे लोगों की, आपको पता है ये अपनी ब्यूटी के लिए जो है वो जाना जाता है, तो लोग यहाँ पे जो है वो विजिट करते हैं, अट्रैक्ट होते हैं हमारी इस टूरिस्ट लोकेशन में। तो फिर उसके बाद हम बात करते हैं और थोड़ा जान लेते हैं। हाँ, ये तो हो गया भद्रवाह। अब बात करते हैं किश्तवाड़ वैली की बात करते हैं। किश्तवाड़ वैली की अगर हम बात करें तो आपको पता है किश्तवाड़ वैली एक हमारी स्मॉल वैली है। अब यही किश्तवाड़ वैली जो है इसके सराउंडेड में कई सारे हमारे कॉर्नीफेरस ट्रीज जो है वो हमें देखने को मिलते हैं। जैसे सपोज करो ये हमारी किश्तवाड़ वैली है जो मैंने आपको शेडेड किया हुआ है, ये आ गया किश्तवाड़ वैली, इसी के सराउंडिंग में आपको देखने को मिल रहे हैं कई सारे कॉर्नीफेरस ट्रीज देखने को मिल रहे हैं। और यही जो हमारी किश्तवाड़ वैली है ये अनॉर्मस है, इकोनॉमिक पोटेंशियल इसका अच्छा खासा है। तो अच्छा खासा इसका इकोनॉमिक पोटेंशियल, यहाँ पे आपको अच्छा खासा सफिशिएंट आपको वाटर रिसोर्सेज मिल जाता है, यहाँ पे अच्छा खासा एग्रीकल्चरली गुड है, यहाँ पे अच्छे खासे एग्रीकल्चर जो आप कर सकते हो, वाटर रिसोर्सेज भी जो है अच्छे खासे यहाँ पे मिल जाते हैं, तो इरिगेशन की कोई हमें यहाँ पे दिक्कत जो है वो नहीं देखने को मिलेगी।
फिर हम बात करते हैं, अब आपको पता है किश्तवाड़ जो वैली है ये कश्मीर वैली को जो है वो कनेक्ट करती है, लिंक करती है। वो किसके थ्रू करती है? सिंथल टॉल जो है, सिंथन टॉल से लिंक करती है हमारी किश्तवाड़ वैली कश्मीर वैली के साथ। फिर हम बात करते हैं थोड़ा और जाने इसके बारे में, तो हम ये बोलते हैं कि हमारी इंपॉर्टेंट माउंटेन रेंजेस देख लेते हैं मिडिल हिमालयाज़ की। कौन सी, एक तो पीर पंजाल आ गई, दूसरी आ गई धौलाधार आ गई। अब पीर पंजाल रेंज की अगर हम बात करें तो हम बोलेंगे कि पीर पंजाल रेंज जो है, इस रेंज में कई सारे हमारे जो माउंटेन पासिस जो है वो देखने को मिलते हैं। जैसे कि देख लो, एक आता है जी बनिहाल पास, एक आता है जी पत्नी टॉप पास, एक आता है पीर पंजाल पास, एक आता है बुंदेल पास। तो ये हमारे कुछ हमारे पासिस जो हैं वो देखने को मिलते हैं पीर पंजाल माउंटेन रेंज में, ठीक है। तो ये हमारी पीर पंजाल रेंज जो है उसमें कई सारे हमारे पासिस देखने को मिलते हैं। जैसे हम बात करते हैं बनिहाल पास की बात करते हैं, तो ये बनिहाल पास जो है इसको एन एच वन ए बोलते हैं, तो नेशनल हाईवे वन ए, तो ये पास कर रहा है हमारा इसी से। तो फिर हम बात करते हैं कि पत्नी टॉप पास है, इसको भी नेशनल हाईवे वन ए जो है वो भी पास कर रहा है हमारा पत्नी टॉप से। फिर हम बात करते हैं कि यही देखा हमने कि पीर पंजाल पास जो है इसको मुगल रोड हम बोलेंगे, जो कि कहाँ से शुरू होती है, बुफलियाज जो है पुंछ डिस्ट्रिक्ट में, वहाँ से शुरू होती है, कहाँ तक जाती है, शोपियाँ तक जाती है, जो कश्मीर वैली में हमारा पड़ेगा। तो आप ये देख सकते हो, ये भी हमारा जो है ये पीर पंजाल पास है। फिर हम बात करते हैं बुंदेल पास की बात करते हैं, ये हमारा हाईएस्ट माउंटेन पास हमारा मिडल हिमालयाज़ का। तो आप इसको मिडल हिमालयाज़ का हाईएस्ट माउंटेन पास जो है वो बोल सकते हो, जिसकी हाइट कितनी है, 4200 मीटर की इसकी हाइट है। तो आप ये हल्का सा इसके बारे में जो आइडिया जो है वो रख सकते हो, ठीक है। अच्छा, फिर हम बात करते हैं, देखो अच्छा, फिर हम बात करते हैं, यहाँ पे मैंने आपको बता दिया शिवालिक्स हमने पिछले लेक्चर में ही पढ़ा था। अभी हम क्या पढ़ रहे हैं, मिडल हिमालयाज, और शिवालिक्स और मिडल हिमालयाज के ही बीच में ये जो मैंने शेडेड पोर्शन किया हुआ है, ये बीच में आपको क्या देखने को मिलती है, कई सारी हम बोलेंगे कि ये टेक्टोनिक लॉन्गिट्यूडनल वैलीज देखने को मिलती हैं। यहाँ पे कई सारी टेक्टोनिक लॉन्गिट्यूडनल वैलीज देखने को मिलती है। यहाँ पे टेक्टोनिक एक्टिविटीज़ जो है वो अभी भी कंटिन्यू है, चल रही हैं, जिसके कारण हमें यहाँ पे जो है वो टेक्टोनिक लॉन्गिट्यूडनल वैलीज देखने को मिलती मिलती है। और उन्हीं वैलीज को हम क्या बोलते हैं, दुन्स बोलते हैं, ठीक है। उन्हीं वैलीज को हम क्या बोलते हैं, दुन्स बोलते हैं। और वो दुन्स हमारे कौन कौन से, उसके एग्जाम्पल्स देख ले, पर एग्जाम्पल देखने से पहले आप लोगों ने ये करना, अगर आपको अच्छा लग रहा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब अगर नहीं किया तो। अच्छा, तो दुन्स कौन कौन से हमारे दुन्स हमने यही देखा, एक सुंदरबनी आ गया, पोटली हो गया, तनसाल हो गया, रामकोट हो गया, उधमपुर हो गया, बसोली हो गया। तो ये हमारे जो है वो देखने को मिलते हैं। तो ये आप एग्जाम्पल बोल सकते हो, ये दुन्स की एग्जाम्पल है जो जनरली हमें यहाँ पे देखने को मिलती है, जिनको हम क्या बोलते हैं, ये टेक्टोनिक लॉन्गिट्यूडनल वैलीज बोलते हैं। तो ये बेसिकली जो है इनको हम दुन्स बोलते हैं। तो ये जो हमारे दुन्स में कौन कौन से रीजन आते हैं हमारे, ये सुंदरबनी हो गया, पोटली हो गया, तनसाल हो गया, रामकोट हो गया, उधमपुर हो गया, बसोली हो गया। तो ये हमारे कुछ एरियाज आ गए। तो ये हमारे दुन्स हैं, दुन्स के एग्जाम्पल हैं। फिर हम बात करते हैं, देखो आपको मैंने क्या बता दिया, आउटर प्लेन्स ऑफ जम्मू हम कर चुके हैं, शिवालिक्स हमने कर दिया, मिडल हिमालय भी आपका यहाँ से कंप्लीट हो गया। अब आता है जी आपका कश्मीर आता है, अब कश्मीर के बारे में देख लेते हैं।
देखो कश्मीर के बारे में देख लेते हैं। कश्मीर वैली की अगर हम बात करें तो हमें ये पता है कश्मीर वैली बिल्कुल एक ओवल शेप वैली है। इसके सराउंडिंग में जो है हमें कई सारी माउंटेन्स वगैरह देखने को मिलेंगी। जैसे देखो ये हमारी ओवल शेप है, इसी के सराउंडिंग में देखो आपको कितनी सारे जो है वो माउंटेन्स देखने को मिल रही है। जो आपका ये ओवल शेप है इसी को ही हम बोलेंगे कश्मीर वैली, जो कि बिल्कुल घिरा हुआ है, मतलब कि एक बोलेंगे कि बिल्कुल एक मतलब कि माउंटेन से ही बिल्कुल सराउंडिंग उसकी हुई हुई है, ठीक है। तो यहाँ पे वही चीज़ हमने जो है वो देखा। अब हम बात करते हैं कि अब कश्मीर वैली जो है इसकी लेंथ कितनी है, 140 किलोमीटर। और फिर उसके बाद हम बात करते हैं कि यही इसकी एवरेज विड्थ कितनी, 53 to 55 kilometre, average height कितनी है, one eight, one eight four zero metre, यानी कि one thousand eight hundred forty metres की एवरेज हाइट है फ्रॉम the sea level, या फिर आप बोल सकते हो सिक्स थाउजेंड फीट है। और फिर हम बात करते हैं कि अब कश्मीर वैली में, कश्मीर वैली से अगर हम बात करें नेचुरल एग्जिट की बात करते हैं, अगर पानी जो भी कश्मीर वैली में, कश्मीर वैली से पानी अगर बाहर जाना, एग्जिट करना है उसने नेचुरली, तो आपको पता है एक ही सिर्फ पॉइंट है जहाँ से पानी जो है वो बाहर को जो है वो जा सकता है, वो बारामूला गॉर्ज। तो बारामूला गॉर्ज जो है वहीं से ही जो है कश्मीर वैली का जो है पानी जो है उसका एग्जिट हो सकता है, और कोई पॉइंट नहीं है जहाँ से कश्मीर वैली का पानी जो है वो बाहर जाता है। और आपको पता है जो हमारी झेलम रिवर है उसका जो पानी जो है वो कश्मीर वैली से जब लीव करता है, बाहर निकलता है, तो वही बारामूला गॉर्ज के थ्रू ही जो है वो बाहर निकलता है। एक ही पॉइंट है सिर्फ। अगर सपोज करो ये बारामूला गॉर्ज वाला पॉइंट बंद हो जाए तो सोचो कि कितना ज़्यादा जो है कश्मीर में पानी हो जाए। तो इसलिए यहाँ पे यही बोला गया है कि बारामूला गॉर्ज ही है जहाँ से जो है कश्मीर वैली का जितना भी हमारा पानी होता है रिवर झेलम का, वो सारा सारा जो है वो बाहर निकल जाता है, ठीक है। तो फिर हम बात करते हैं कि ये तो हो गया जी हम पानी की बात कर ली। अब हम बात करते हैं अब ट्रैफिक वगैरह मूवमेंट की बात करते हैं। अब किसी ने कश्मीर वैली के अंदर एंट्री करनी है, कश्मीर वैली के से बाहर आना है, ठीक है, तो बाहर आना या एंट्री करनी है तो एक ही पास है जो वाया रोड हम जा सकते हैं, वो है बनिहाल पास। तो बनिहाल पास के ही थ्रू आप कश्मीर वैली के अंदर एंटर कर सकते हो और बनिहाल पास के ही थ्रू आप कश्मीर वैली से जो है एग्जिट कर सकते हो, ठीक है, वाया रोड। तो फिर हम बात करते हैं, हम मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर देख लेते हैं हमारे कश्मीर वैली के क्या क्या फीचर्स हैं। पहला तो आपको बता दूं कि एलिवेटेड एक प्लेटफॉर्म है जो कि एक लोकस्ट्रीन एंड ग्लेशियल डिपॉजिट से बना हुआ है, ठीक है। तो हम बोलेंगे कश्मीर वैली जो है एक एलिवेटेड प्लेटफॉर्म है जो किससे बना है, लोकस्ट्रीन और ग्लेशियल डिपॉजिट से बना हुआ। आप समझो इसके बारे में, ये देखो ये है जी हमारा कश्मीर वैली ओवल शेप में। यहाँ पे बोला जाता था किसी टाइम पे जो है यहाँ पे ग्लेशियल डिपॉजिट्स वगैरह जो है वो हुआ करते थे। तो ग्लेशियल डिपॉजिट्स थे, लेकिन ग्लोबल वार्मिंग आई, ग्लोबल वार्मिंग से क्या हुआ, यही ग्लेशियल डिपॉजिट्स जो है इनकी जो है मेल्टिंग हुई और ऑब्वियस सी बात है ये फिर वाटर में तब्दील हो गए। तो अब यहाँ पे कश्मीर वैली में सारा का सारा पानी हो गया। अब पानी जो है पानी अब इकट्ठा हुआ है तो पानी फ्लो कहाँ करता है, हमें पता है पानी जो जहाँ पे इसको डिप्रेशन दिखेगा ये वहाँ की तरफ जो है वो फ्लो करना स्टार्ट कर देगा, जहाँ पे इसको दिखेगा कि जहाँ पे ढलान है, जहाँ पे इसको ढलान दिखेगी पानी को, पानी का फ्लो भी उसी तरफ ही होना शुरू होगा। तो हम ये बोलेंगे कि अब सपोज करो इस तरफ जो है वो ढलान है, तो पानी ने जो है वो इस तरफ जो है वो फ्लो करना शुरू कर दिया, यानी कि इस तरफ जो है वो फ्लो करना शुरू कर दिया।
अब पानी जब इस तरह फ्लो करेगा तो हम ये बोलेंगे यहाँ पे कुछ हमें डिप्रेशन देखने को मिलेंगे, जैसे कि ये देखो डिप्रेशन है जो मैंने रेड पेन से बनाया हुआ है, ये डिप्रेशन हो गया। अब इस डिप्रेशन के अंदर पानी जो है वो इकट्ठा हो जाएगा, ठीक है। तो ये इकट्ठा हो जाएगा, यहाँ पे इकट्ठा होकर पानी जो है वो बाहर नहीं निकल पाएगा और वही आज के टाइम पे हमें जो है डल लेक देखने को मिलती है, जहाँ पे हमें रेमिनेंट्स देखने को मिलते हैं कि किसी टाइम पे जब पानी था, जब पानी का फ्लो हुआ तो वही ग्लेशियर के मेल्ट होने से, तो हम ये बोलेंगे जहाँ पे डिप्रेशन थी वहाँ पे पानी तो इकट्ठा हो गया, वहाँ से पानी बाहर नहीं निकल पाया, जो आज के टाइम पे हमें जो है वो लेक देखने को मिलती है, जिसके पॉपुलर लेक है, इसको बोलते हैं हम डल लेक बोलते हैं। लेकिन कुछ जगह जो है हमें एक जगह जो है हमें एग्जिट देखने को मिलता है, वो है बारामूला गॉर्ज। यहाँ से सारा का सारा पानी जो है वो बाहर को निकल गया। ये देखो, ये सारा का सारा पानी जो है यहाँ से जो है वो बाहर को निकल गया। तो यहाँ से पानी जो है उसने कश्मीर वैली से एग्जिट किया। तो अब ये बोल सकते हो कि अभी पानी जब यहाँ से ऐसे करके फ्लो कर रहा था, बाहर की तरफ जा रहा था, तो ऑब्वियस सी बात है जब पानी फ्लो करेगा साथ वो पत्थर वगैरह तोड़ते लेकर आएगा, उसके साथ सॉइल वगैरह होंगे, सेडिमेंट्स होंगे। अब सेडिमेंट्स हैं तो वो डिपोजिशन भी यहाँ पे करेगा। अब वो डिपोजिशन करेगा, वो हमारी सॉइल्स कौन सी होंगी, वो हमारी एलुवियल सॉइल होगी। अब वो एलुवियल सॉइल की जब डिपोजिशन होती है तो डिपोजिशन से एक प्लेन एरिया की फॉर्मेशन होती है और उसी प्लेन एरिया को हम क्या बोलते हैं, करेवास बोलते हैं। तो वही चीज़ यहाँ पे बोली गई है, now these plains are which are modified by the alluvial soil called as the karewas. मतलब कि यहाँ पे जब रिवर फ्लो कर रही थी, रिवर फ्लो करने से हम ये बोलेंगे यहाँ पे कुछ सॉइल्स वगैरह सेडिमेंट्स लेकर आई। अब वो सेडिमेंट्स जो है इसकी डिपोजिशन यहाँ पे होती है, अब डिपोजिशन होगी तो वही डिपोजिशन से हमारा एक प्लेन एरिया बनता है और वही प्लेन एरिया को हम क्या बोलते हैं, करेवास बोलते हैं। तो करेवा आप ये बोल सकते हो कि एक प्लेन एरिया जो कि मॉडिफाई किया गया बाय the alluvial soil के द्वारा, ठीक। तो ऊपर भी मैंने यही चीज़ लिखा हुआ है, ये देखो मैंने यहाँ पे यही चीज़ आपको बताई थी। एक सेकेंड देखने तो कहाँ पे है ये, ठीक है। यहाँ पे मैं presence of elevated platform made of यही लोकोस्ट्रीन और ग्लेशियल डिपॉजिट्स, ठीक है। तो ग्लेशियल डिपॉजिट्स पहले जमा हुए हुए थे, तो उसके बाद क्या होता है, फिर वही ग्लेशियल डिपॉजिट ग्लोबल वार्मिंग वगैरह होती है, फिर पानी जो है मेल्ट करता है, पानी का फिर फ्लो करता है, जो भी लोअर साइड होगी वहाँ फ्लो करेगा, जहाँ डिप्रेशन है वहाँ पे जो है गड्ढों में पानी जो है वो इकट्ठा हो जाएगा। वो आज की टाइम पे डल लेक बन गई, उसके रेमिनेंट्स हो गए। तो पानी जो है बाकी जो रिमेनिंग था जो हमारे लैंड पे था वो पानी जो है बाहर की तरफ निकलेगा। कश्मीर वैली से बाहर निकलने का पॉइंट एक ही है, बारामूला गॉर्ज, वहाँ से पानी बाहर निकल जाएगा। और जो पानी जब फ्लो कर रहा था कश्मीर वैली से, ऑब्वियस सेडिमेंट्स वगैरह जो है वो लेकर जाएगा, उससे प्लेन्स वगैरह फॉर्मेशन होगी। तो हम ये बोलेंगे जब प्लेन्स की फॉर्मेशन होती है तो हम बोलेंगे वो जो प्लेन्स बने किससे, वो एलुवियल सॉइल के बने हैं। तो बोल के एलुवेशन का प्रोसेस जो है हमें वो देखने को मिला है। तो वही एलुवेशन से हमारे जो प्लेन एरियाज फॉर्म होते हैं उसी प्लेन एरियाज को हम क्या बोलते हैं, करेवास बोलते हैं। तो वही लिखा now presently modified by the alluviation and known as the karewas. तो वही मैंने आपको सिंपल वर्ड में सारा समझा दिया ये। अच्छा जी, फिर वही चीज़ अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो कर दो लाइक, शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर दो। अच्छा, फिर हम बात करते हैं करेवास की बात करते हैं। करेवास हमारे कौन कौन से हैं? करेवास जो है हमारे जैसे पंपोर देख लो, मटन देख लो, बंडीपुरा देख लो, बड़गाम देख लो, नौगाम देख लो, फिर हम बात करते हैं कि खानपुरा देख लो, जंगपोर देख लो। तो ये हम बोलेंगे कि ये कुछ हमारे रीजन्स हैं जहाँ पे हम बोलेंगे ये सारे हमारे जो हैं ये करेवाज हैं। तो ये करेवाज की बेस्ट एग्जाम्पल आप इसके बारे में जो है वो आइडिया जो है वो रख सकते हो। अब देखो ये अभी हमें पता है झेलम रिवर जो है वो फ्लो कर रही है। अब झेलम रिवर जो है ये बारामूला गॉर्ज की तरफ जा रही है और यहाँ से बाहर निकलेगी, कश्मीर वैली से एग्जिट करेगी। तो हम ये बोलेंगे झेलम रिवर जो है इसमें कई सारी इसकी ट्रिब्यूटरीज भी होंगी। ये देखो, ये वन टू थ्री फोर जो मैंने बनाई है, ये वन आ गई, ये टू आ गई, ये थ्री आ गई, ये फोर आ गई। तो हम ये बोलेंगे कि ये इसकी चार ट्रिब्यूटरीज, जैसे कि हमने देखा इसका पानी जो है इसके ऊपर, इसके अंदर गिर रहा है झेलम रिवर के अंदर। अब ये चार रिवर जो है वो कौन सी हैं ये देख लो। ये एक आ गई आपकी लिद्दर रिवर, ये लोलाब स्ट्रीम या लहवाल स्ट्रीम बोलो, या फिर सिंधलार रिवर होगी। फिर आगे कि हमारे एक झेलम की ट्रिब्यूटरी है जिसका नाम क्या है, किशन गंगा रिवर। तो हमारी ये कुछ चार रिवर्स हैं जिनका पानी जो है वो एड ऑन होता है हमारा झेलम रिवर के अंदर। तो ऑब्वियस सी बात है जब ये हमारी जो ट्रिब्यूटरीज हैं जब ये हमारी फ्लो करती हैं तो ऑब्वियस सी बात है ये भी क्या करेंगे, अपनी खुद की एक अपनी वैली बनाएगी। ये भी पहली वाली भी अपनी खुद की वैली बनाएगी, सेकंड वाली भी अपनी खुद की वैली बनाएगी, थर्ड वाली भी बनाएगी, फोर्थ वाली भी बनाएगी। और ये जो अपनी खुद की वैलीज बनाते हैं उनको बोलते हैं हम साइड वैलीज बोलते हैं, इनको बोलते हैं हम साइड वैलीज। यानी कि वन वाले ने जो अपनी वैली जो मैंने शेडेड, ये जो मैंने किया ना, देखो ये जो मैंने शेडेड पोर्शन किया हुआ है, एक सेकंड थोड़ा बड़ा करने दो मुझे इसे। ये देखो ये मैंने वन रिवर जो है ये फ्लो कर रही है, ये शेडेड पोर्शन मैंने बनाया हुआ है, ये मैंने शेडेड पोर्शन ब्लू पेन से बनाया हुआ है, ये शेडेड पोर्शन बनाया हुआ है, ये शेडेड पोर्शन बनाया हुआ है, ये शेडेड पोर्शन, ये शेडेड, ये भी शेडेड, ये भी शेडेड, ठीक है ना। तो आप ये देख सकते हो ये जो हमारा शेडेड पोर्शन है ना, ये आप बोल सकते हो कि ये रिवर वन टू थ्री फोर जो चल रही है ये अपनी क्या कर रही है, वैलीज बना रही है। और इन्हीं वैलीज को हम क्या बोलते हैं, साइड वैलीज बोलते हैं। तो अब यही देखा गया कि अब हमारी ये जो हमारी रिवर्स हैं, ठीक है, जैसे कि लिद्दर रिवर हो गया, इसने अपनी एक वैली बनाई, जिस साइड वैली जिसका नाम क्या है, लिद्दर वैली बना दी इसने। अब लोलाब स्ट्रीम या लहवाल स्ट्रीम की अगर हम बात करें, इसने अपनी एक वैली बनाई लोलाब वैली। फिर सिंधलार जो है इसने भी, सिंधलार ने भी हम बोलेंगे सिंध वैली बनाई। फिर हम बात करते हैं कि यही किशन गंगा रिवर जो कि एक ट्रिब्यूटरी है झेलम रिवर की, one of the famous tributary है, तो इसने भी एक वैली बनाई किशन गंगा वैली। तो ये चार वैलीज जो हैं हमें एज ए साइड वैली के तौर पे जो है वो देखने को जो है वो मिल रही है, ये वन टू थ्री फोर में, ठीक है। तो ये वही बोला कि अब झेलम रिवर जो है, झेलम रिवर जब बाहर की तरफ फ्लो करेगी तो इसके अंदर जो है कई सारी इसकी ट्रिब्यूटरीज का जो है पानी जो है वो ऐड होता है, और वो ट्रिब्यूटरीज का पानी जब ऐड होता है तो ऑब्वियसली वो अपनी वो वैलीज बनाती है, उन वैलीज को बोलते हैं साइड वैलीज। और साइड वैलीज कौन सी, एक लिद्दर वैली होगी, एक लोलाब वैली होगी, सिंध वैली होगी, किशन गंगा वैली होगी। अब इनके बारे में हम डिटेल में आगे देखेंगे एक एक करके। अच्छा, फिर हम बात करते हैं थोड़ा क्रेवास के बारे में और जान लेते हैं। अब क्रेवास की अगर हम बात करें, क्रेवास जो है यहाँ पे हमें जो है यहाँ पे हमें पुअर मिनरल्स, मिनरल्स की हमें जो है इतने ज़्यादा यहाँ पे देखने को नहीं मिलते, एक्सेप्ट हमें यहाँ पे क्ले और चौक देखने को मिलेगा। मिनरल्स की यहाँ पे जो है वो पुअर है यहाँ पे। फिर हम बात करते हैं ये क्रेवास में जो है किस टाइप के फ्रूट्स वगैरह जो है वो उगाए जा सकते हैं। वो टेम्परेट वैरायटी ऑफ फ्रूट्स जो है उनको उगाया जा सकता है, जैसे कि बोले एप्पल हो गया, अलमोंड हो गया, फिर हम बात करते हैं पीच हो गया, वॉलनट हो गया, फिर उसके प्लम्स हो गए। तो इस टाइप के हम फ्रूट्स वगैरह जो है वो ये उगा सकते हैं, टेम्परेट टाइप ऑफ वैरायटी के फ्रूट्स हैं ये। फिर हम बात करते हैं कि यहाँ पे हम बोलें करेवा जो है बेस्ट सूटेबल है, यहाँ पे कल्टीवेशन की जा सकती है सैफरन केसर की। तो आपको पता है हम क्या बोलते हैं इसे केसर को, यही किंग ऑफ कश्मीर।
फिर हम बात करते हैं जी, और थोड़ा जान लेते हैं, और थोड़ा जान लेते हैं। ये देखो जी हमारा करेवास जो है, करेवास जो है हमारे कश्मीर में ही नहीं सिर्फ, हम बोलेंगे किश्तवाड़ वैली में भी जो हमें फॉर्म होते हुए दिखते हैं। फिर हम बात करें कश्मीर वैली जो है, यहाँ पे कई सारी हमारी साइड वैलीज देखने को मिलती हैं। वही देखा है मैं, मैंने बताया आपको झेलम रिवर के ऊपर जो ट्रिब्यूटरीज इसकी गिर रही हैं, वही ट्रिब्यूटरीज अपनी खुद की एक वैलीज बनाती है, जिन वैलीज को बोलते हैं साइड वैली। जैसे कि उसमें से एक हमारी लिदर वैली थी, एक हमारी लोलाब वैली थी, एक हमारी ये किशन गंगा वैली थी, हमारी एक जो थी ये सिंध वैली थी। तो ये चार वैली थी जो हमने देखी, तो वही यहाँ पे चीज़ लिखी हुई है, लिदर रिवर बनाती Lidder valley, Lolab stream Lolab valley, यही देखा हमने कि सिंध लार जो है सिंध वैली, और ये आ गया किशन गंगा रिवर, किशन गंगा वैली। तो ये चार वैलीज जो है हमें देखने को मिलती हैं यहाँ पे कश्मीर वैलीज में। अच्छा, फिर हम बात करते हैं, वही देखो मैंने डायग्राम के थ्रू आपको और समझा दिया यहाँ पे। ये देखो ये झेलम रिवर है, अब ये पता है ये ओवल शेप में क्या है, कश्मीर वैली, सराउंडिंग में क्या है इसके पूरे माउंटेन रेंज है, तो हम ये बोलेंगे झेलम रिवर है। झेलम रिवर जो है वो एग्जिट कर रही है फ्रॉम the Kashmir, और कश्मीर से एग्जिट करेगी एक ही पॉइंट पे। ये जो पॉइंट है जहाँ से एग्जिट करेगी, ये पॉइंट जो है हम बोलेंगे बारामूला गॉर्ज है, इससे जो है वो एग्जिट करती है, यहाँ से जो है वो एग्जिट करती है, पानी जो है वो बाहर को जाता है। जब पानी बाहर को जाएगा outside of the Baramulla gorge से बाहर निकल निकल रहा है, तो यहाँ पे फ्लड प्लेन जो है वो बनता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पे एक सेकेंड, यहाँ पे, यहाँ पे जो मैं शेडेड पोर्शन ब्लू पेन से किया है, तो यहाँ पे फ्लड प्लेन जो है वो बनता हुआ नजर आ रहा है झेलम रिवर के कारण। तो हम ये बोलेंगे यहाँ पे हम एग्रीकल्चर वगैरह जो है वो हम कर सकते हैं। फिर हम बात करते हैं कि अब ठीक है ना, तो बस चलो इतना ही रखते हैं। बाकी अब ये है कि आपका लीदर वैली जो है एक बचता है, ये एक लोलाब वैली, एक सिंध वैली, एक किशन गंगा वैली, इसको थोड़ा डिटेल में डिस्कस कर लेंगे, तो इससे आपका जो है वो कश्मीर का भी जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। आज इतना ही लेक्चर रखते हैं, बाकी नेक्स्ट लेक्चर से स्टार्ट करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो मैंने आपको पहले ये चीज़ बोली है, आप वीडियो को लाइक करो, वीडियो को शेयर करो, और चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो, इससे हमें एक मोटिवेशन मिलता है। आप सब्सक्राइब करोगे हमें मोटिवेशन मिलेगा, हम उतनी अच्छी अच्छी वीडियोस आपके लिए आगे लेकर आएंगे, ठीक है। लाइक करोगे हमें पता चलेगा आप कितनी हमारी वीडियोस को पसंद कर रहे हो। अगर व्यू करते हो, देखते हो, तो आपसे एक यही रिक्वेस्ट है, अगर आप देखते हो वीडियो तो उसको लाइक भी करो और चैनल को सब्सक्राइब भी करो, ठीक है। और वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करो। और उसके बाद वही चीज़, सीखने की कोई उम्र नहीं होती। Keep learning, keep growing, and tata, bye, take care.